22 दिसंबर 2023 के दिन फ़्रांस के वेट्री एयरपोर्ट पर लैंड हुई एक चार्टर्ड फ़्लाइट लैंडिंग के कुछ ही घंटों में पूरी दुनिया में चर्चा का विषय बन गई थी। बात कुछ यह थी कि इस फ़्लाइट में तकरीबन 300 इंडियन सवार थे और सभी निकारागुआ जा रहे थे। हालांकि यह सभी पैसेंजर्स निकारागुआ कोई सैर करने के लिए नहीं, पर वहां से डंकी रूट पकड़कर America पहुंचने वाले थे। पर कहानी में ट्विस्ट तब आया जब यह फ़्लाइट फ़्रांस में रिफ्यूलिंग के लिए लैंड हुई और तभी वेट्री एयरपोर्ट पर तैनात अफसरों ने इस फ़्लाइट को आगे जाने से रोक दिया और चार दिनों तक यह फ़्लाइट फ़्रांस में ही रुकी रही। इस फ़्लाइट में सवार ज़्यादातर लोग Punjab और Gujarat के थे और आखिरकार 26 दिसंबर के दिन इस फ़्लाइट को मुंबई वापस भेज दिया गया था। इस घटना के बाद Gujarat और Punjab पुलिस ने इस डंकी फ़्लाइट से वापस लौटे लोगों को ढूंढना शुरू किया था और उनकी पूछताछ कर इस फ़्लाइट को ऑपरेट करने के पीछे कौन से एजेंटों की भूमिका थी, यह ढूंढने की कोशिश भी की थी। इस मामले में Gujarat की सीआईडी क्राइम ने एक एफआईआर दर्ज कर कुछ एजेंटों को आरोपी बनाया था और दो लोगों को अरेस्ट भी किया था। आज स्थिति यह है कि पुलिस का प्रेशर बढ़ने के बाद Gujarat और Punjab के ज़्यादातर एजेंट्स अंडरग्राउंड हो चुके हैं, पर उनका धंधा शायद अभी भी बेरोक टोक चल रहा है। NBT को मिली एक्सक्लूसिव जानकारी के मुताबिक डंकी रूट से लोगों का भारत से America जाना अभी भी जारी है। फर्क सिर्फ इतना पड़ा है कि पहले दुबई से निकारागुआ के बीच डंकी फ्लाइट्स ऑपरेट हुआ करती थी और अब अलग-अलग रूट से और नई ट्रिक से इस काम को अंजाम दिया जा रहा है। दिसंबर में दुबई से चली डंकी फ्लाइट पकड़ी गई, तब Gujarat, दिल्ली और Punjab के एजेंटों ने अपने कई पैसेंजर्स को इंडिया वापस भी बुला लिया था और उनमें से काफ़ी लोगों को कुछ ही दिनों में नए रूट से रवाना भी कर दिया गया था। सूत्रों की माने तो आज भी निकारागुआ डंकी रूट का सबसे महत्वपूर्ण जंक्शन बना हुआ है और अब निकारागुआ पहुंचने के लिए नए रास्ते लिए जा रहे हैं। डंकी फ्लाइट पकड़े जाने के बाद America जाने के लिए रवाना हुए एक सूत्र ने NBT को बताया कि उसे मुंबई से उज्बेकिस्तान के ताशकंद भेजा गया था और उसके साथ कुछ और लोग भी थे, जिन्हें ताशकंद में थोड़े दिनों तक रखने के बाद अलग-अलग फ्लाइट से वाया अफ्रीका होते हुए सूरीनाम पहुंचाया गया था और अब उसे निकारागुआ भेजा जाएगा। NBT के साथ जिस सूत्र ने यह जानकारी शेयर की थी उसकी लास्ट लोकेशन सूरीनाम थी और एजेंट ने उसे 10 दिनों के अंदर निकारागुआ पहुंचा देने की बात की है। NBT को यह जानकारी भी मिली है कि जिन एजेंट्स को फिलहाल Gujarat पुलिस ढूंढ रही है उसमें से कुछ लोग उनके खिलाफ लुकआउट नोटिस इश्यू होने से पहले ही विदेश भाग चुके हैं और कुछ अभी इंडिया में ही हैं और अलग-अलग लोकेशन से ऑपरेट कर रहे हैं। डंकी फ्लाइट पकड़े जाने के बाद मुंबई से अहमदाबाद वापस आ चुके अन्य एक सूत्र की माने तो एजेंट ने अब उसे वाया दुबई से साउथ अफ्रीका होते हुए निकारागुआ पहुंचाने की बात कर कभी भी घर से निकलने के लिए तैयार रहने को कहा है।
सूत्रों का यह भी कहना है कि फ़्रांस की घटना के बाद भी डंकी फ्लाइट्स ऑपरेट की जा रही है, पर अब यह फ्लाइट्स दुबई या फिर किसी और एयरपोर्ट से ऑपरेट हो रही है और वाया अफ्रीका जाते हुए निकारागुआ पहुंच रही है। फ़्रांस में डंकी फ्लाइट पकड़ी गई, उसके बाद भी Gujarat और Punjab के कई लोग निकारागुआ पहुंचने के बाद मैक्सिको जाने के लिए निकले थे और ऐसे ही एक ग्रुप में शामिल एक व्यक्ति ने मैक्सिको बॉर्डर क्रॉस कर अपने America पहुंच जाने की NBT से बात करते हुए पुष्टि भी की थी। सूत्रों का यह भी कहना है कि कोरोना की वजह से इंटरनेशनल ट्रैवल पर लगी हुई पाबंदियां खत्म होने के कुछ ही समय में एजेंट्स ने डंकी फ्लाइट्स ऑपरेट करना शुरू कर दिया था और इस तरह की फ्लाइट्स में हजारों भारतीयों को और खासकर Gujarat, Punjab और हरियाणा के लोगों को अब तक निकारागुआ पहुंचाया जा चुका है। डंकी फ्लाइट का जब भांडा फूटा तब तक ज़्यादातर फ्लाइट्स दुबई से ही निकली थी और यूरोप के देशों में उन्होंने टेक्निकल हॉल्ट लिया था। हालांकि अब डोंकी फ्लाइट्स यूरोप को अवॉइड कर अफ्रीका होते हुए निकारागुआ जा रही है। सूत्रों की माने तो डंकी फ्लाइट से एजेंटों का काम भी काफ़ी आसान हो जाता है और एक साथ वह 300 जितने पैसेंजर्स को दुबई या फिर किसी अन्य देश से सीधे निकारागुआ पहुंचा सकते हैं। अगर किसी पैसेंजर के ग्रुप को डंकी फ्लाइट के अलावा किसी और विकल्प से मैक्सिको या साउथ America के किसी देश में पहुंचाना हो तो उसे कई देशों में घुमाना पड़ता है और उसके पकड़े जाने की संभावना भी काफ़ी बढ़ जाती है। और अगर कोई पैसेंजर पकड़ा जाए तो उसमें सबसे ज़्यादा नुकसान एजेंट का ही होता है। सूत्रों का यह भी कहना है कि निकारागुआ में Punjab और दिल्ली के एजेंटों की इतनी मजबूत सेटिंग्स है कि यहाँ पर लैंड हुए उनके पैसेंजर्स को एयरपोर्ट से बाहर निकलने में कोई भी समस्या नहीं होती है। एयरपोर्ट से बाहर आते ही सभी को एक दो दिन के लिए होटल्स में रखा जाता है और फिर उन्हें होंडुरास होते हुए ग्वाटेमाला और वहां से मैक्सिको पहुंचाया जाता है। donkey route से एक बार अगर कोई पैसेंजर मैक्सिको पहुंच जाए तब उसका सफ़र 90% जितना खत्म हो चुका है, ऐसा माना जाता है। हालांकि निकारागुआ से मैक्सिको पहुंचने का ये सफ़र बिल्कुल भी आसान नहीं है। जो लोग इस रूट से America पहुंच चुके हैं, ऐसे कुछ लोगों के साथ भी NBT ने बात की थी। उनका कहना था कि निकारागुआ से मैक्सिको पहुंचने के लिए कभी कार, कभी बस या फिर कभी बोट में भी सफ़र करना पड़ता है। इतना ही नहीं, कभी-कभी किसी देश की बॉर्डर क्रॉस करने के लिए घने जंगलों के बीच घंटों तक पैदल भी चलना पड़ता है और इस सफ़र में खाने पीने की चीज़ें भी एक निश्चित मर्यादा में दी जाती है और कई बार तो भूखे रहने की भी नौबत आती है। निकारागुआ से मैक्सिको तक का सफ़र तय करने में 10-15 दिन या फिर उससे भी ज़्यादा समय लग सकता है, पर मैक्सिको पहुंचने के बाद भी खतरा बिल्कुल कम नहीं होता है। मैक्सिको में कदम कदम पर लोकल पुलिस और माफिया का जोखिम रहता है, जो पैसों के लिए आपके साथ कुछ भी कर सकते हैं। देश और दुनिया की ऐसी जानकारी से भरपूर खबरों को हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तब तक आप देखते रहिए NBT ऑनलाइन।